Hello friends, कैसे हैं आप सब? foodlifeprocess में आप सभी का welcome है। आ, सर्दियां आ चुकी हैं और सबको अंडे खाने बहुत अच्छे लगते हैं, तो मैं आप सब के लिए टेस्टी स्पाइसी मसाले masaledarandacurry की रेसिपी लेके आई हूँ। और ये रेसिपी बहुत सिंपल है, बहुत ही इजीली झटपट से बन जाती है। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। andacurry बनाने के लिए सबसे पहले हमने छः अंडे लिए हैं, जो कि मैंने पहले से ही बॉईल करके रखा है। और इन्हें हम इस तरह से चाकू से ना ऐसे कट लगा देंगे। इसमें हमें ज़्यादा कट नहीं लगाना है, ध्यान रहे, बस तीन से चार कट लगाना है। अगर आपके टूथपिक से भी इसमें छेद कर सकते हैं आप चाहें तो, पर मैंने इसे नाइफ़ से ऐसे कट किया है। तो हम सारे अंडों में कट लगा लेते हैं। हमने सारे अंडों में कट लगा लिया। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद हम इसे इस तरीके से हाथों से मिलाएंगे। हमें इसका कोई स्पून वगैरह की ज़रूरत नहीं है इसे मिलाने के लिए, बस हम इस तरह से हाथों से इसे मिलाएंगे। अंडों में अच्छे से हल्दी और लाल मिर्च का कोटिंग कर लिया है। तो चलिए अब इसे हम फ्राई करने चलते हैं। फ्राई करने के लिए हम कढ़ाई चढ़ाकर उसमें चार बड़े चम्मच तेल डाल देंगे और उसमें अपने एक एक अंडे करके जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा वो डालेंगे। मैंने सरसों तेल का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो किसी और तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर andacurry ना सरसों तेल में ज़्यादा टेस्टी बनती है। आपको एडवाइस करूंगी कि आप भी सरसों तेल में andacurry बनाएं और वो बहुत टेस्टी बनती है। अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। चलिए फ्राई करते हैं ना तो ये उड़ता है तेल, तो ध्यान रखिएगा कि जब भी, भी अंडा फ्राई करें तो बहुत ध्यान से फ्राई कीजिए। अगर हो सके तो आप इसे कवर भी कर सकते हैं। इसे लगातार इस तरीके से हिलाते हुए चलाते हुए ना हम अंडे फ्राई करेंगे। तो चलिए आप देख सकते हैं कि हमारे अंडे फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसे एक एक करके निकाल लेते हैं। हमारे अंडे बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और इस पर बहुत अच्छा कलर आया है। तो चलिए अब हम अपने चॉपिंग के प्रोसेस के लिए चलते हैं, जिसमें सबसे पहले मैंने दो प्याज को ऐसे रफली चॉप करके रखा हुआ था, एक हरी मिर्ची, 1 इंच अदरक का टुकड़ा और चार पांच लहसुन की कलियां लेके मैंने इसे इस चॉपर में डाल दिया है। और इसे चॉप के लिए एकदम बारीक पतले पतले एकदम चॉप करना है हम लोग को। तो चलिए हम इसे चॉप कर लेते हैं। हमारा प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची एकदम अच्छे से फाइन चॉप हो चुकी।
कितना फाइन चॉप हुआ है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और उसके बाद हम इसी चॉपर की हेल्प से अपना टमाटर भी चॉप करेंगे। आप देख सकते हैं प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची कितना फाइन चॉप हुआ है। अब हम इसी चॉपर में अपना एक टमाटर रफली चॉप करके डाल देंगे और इसे अच्छे से चॉप कर लेंगे। अब हम इसका ढक्कन लगा देते हैं और इसे चॉप कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारा टमाटर कितना फाइन चॉप हो चुका है। तो मैं इसका ब्लेड साइड कर देती हूँ और टमाटर आपको दिखाती हूँ। ये बहुत अच्छे से चॉप हो चुका है। हम इसी तरीके से चॉप करना है अपना। अब हम गैस ऑन करके फिर से कढ़ाई चढ़ाकर जो बचा हुआ तेल है उसी में आधा चम्मच जीरा और एक तेज़पत्ता डालकर थोड़ा सा चला लेंगे। और उसके बाद अपने प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची जो चॉप की थी ना, वो सारा का सारा हम इसमें डाल देंगे और इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए हमारा प्याज, उतना ही चलाते हुए इसे भून लेना है। हमारा प्याज सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच हम धनिया पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर डालते वक्त याद रखिएगा, आपने हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल किया है तो इसलिए आप उसमें तीखा अगर कम रखना चाहते हैं तो तीखा कम भी कर सकते हैं। मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। उसके बाद हम इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही हमारा प्याज में सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तो हम इस नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कीजिएगा। मैंने इसमें दो चम्मच नमक डाला है। नमक डालने के बाद हम इसमें अपने चॉप किए हुए टमाटर डाल देंगे, जो कि मैंने आपके सामने चॉप किया था। वो टमाटर डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। डालने के बाद ना हम इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे अच्छे से, जब तक हमारा टमाटर मिक्स नहीं हो जाता। तो हमारा टमाटर लगभग मिक्स हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ढक्कन लगाकर पकने के लिए छोड़ देंगे। इस टाइम ना हम क्या करेंगे कि गैस का फ्लेम ना एकदम स्लो कर देंगे, ताकि जो हमारा टमाटर और प्याज है ना वो अच्छे से पक जाए। हमारे हम टमाटर और प्याज को ढक्कन हटाकर गए इसे चला देंगे और इसे अच्छे से चेक करते रहेंगे कि हमारा टमाटर और प्याज कितने ज़्यादा पक चुका है। हटाने के बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इस तरीके से लगातार चलाते हुए इसे भून लेंगे। ये हमारा मसाला पूरी तरीके से भुना चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, अपने फ्राई किए हुए अंडे जो पहले से ही मैंने फ्राई करके रखा था आपके सामने, वो हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इतने अच्छे से मिक्स करना है ना हमें कि इसकी सारे मसालों की कोटिंग ना हमारे अंडों के ऊपर आ जाए। अगर आपको मेरी वीडियोस, मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए।
और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही है। सर्दियों में अगर आप इस तरीके से andacurry बनाएंगे तो आपके परिवार वालों को और आपको बहुत अच्छा लगेगा और ये बहुत जल्दी बन जाती है। अब हम क्या करेंगे, एक बार इसको ढक्कन लगाकर और पकने के लिए छोड़ेंगे। इसे हम ज़्यादा देर तक अब नहीं पकाएंगे, सिर्फ दो मिनट के लिए। इससे क्या होगा, अंडे का सारा का सारा, अंडे का जितना भी फ्लेवर है ना सारे मसालों का, वो अंडों में आ जाएगा। और इसे अच्छे से चला लेंगे ढक्कन हटाकर। तो आप देख सकते हैं हमारा anda bhuna चुका है, मसाले भी अच्छे से भुना चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे। मैंने डेढ़ गिलास का पानी डाला है, डेढ़ गिलास के करीब पानी डाला है। आप चाहें तो और भी डाल सकते हैं। डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जितना मसाला प्याज सब है ना, सारा का सारा हम पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से चलाकर। उसके बाद हम इसे ढक्कन लगाकर एक बॉयल आने तक इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। इस टाइम हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे ही इसे पकाएंगे। हमारे andacurry में एक बॉयल आ चुका है तो हम इसे इस तरह से चला लेते हैं थोड़ा सा। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें आधा चम्मच Garam masala डालेंगे। मसाला डालने के बाद हम जस्ट बाद इसे अच्छे से एक बार फिर से चला लेंगे ताकि जितना भी Garam masala का फ्लेवर है वो सारा का सारा andacurry में अच्छे से आ जाए। और उस तरी इसके बाद हम इसे बिना ढक्कन लगाए लगाए इस तरीके से पकने के लिए छोड़ देंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियोस, मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसे लगती है। हमारा andacurry बनके रेडी हो चुका है। इसमें बहुत अच्छे से ख़्याल आ चुका है। मुझे जितनी ग्रेवी की कंसिस्टेंसी चाहिए ये उतनी आ चुकी है। तो अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ और इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे। धनिया पत्ता आपके पास अगर अवेलेबल है तो आप डालें, नहीं है तो भी ये बहुत अच्छा लगेगा। और इस तरीके से अगर आप andacurry बनाएंगे तो बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए अब मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ कि हमारे andacurry कितनी अच्छी लग रही है। मैंने इसे चावल के साथ सर्व किया है। आप चाहे तो रोटी, पराठा, तंदूरी रोटी, नान किसी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। इस सब के साथ बहुत टेस्टी लगती है और बहुत ही अच्छी लगती है। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए और कमेंट करके तो ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसे लगती है। तो do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.